जय हिंद भाई सभी को, कैसे हो यार आप सभी। तो भाई आज की इस वीडियो में बात करने वाले SSC GD की नई भर्ती के बारे में। इसको नई भर्ती तो नहीं कहेंगे क्योंकि जो पहले नोटिफिकेशन आया था वो एक फेक नोटिफिकेशन था और आपने देखा भी होगा मैंने उसके बारे में कोई भी वीडियो नहीं बनाई थी क्योंकि मुझे लग रहा था वो कहीं ना कहीं फेक नोटिफिकेशन है। तो मतलब जो SSC GD है उसका कोई ना कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन ज़रूर आउट होगा और फाइनली जो है SSC GD का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। अब उसके बारे में जो भी कुछ है, उसके फॉर्म कब से भरे जाएंगे, कब तक भरे जाएंगे, कौन-कौन इसमें अप्लाई कर सकते हैं, एज लिमिट क्या रहने वाली है, हाइट वेट सब कुछ जो है, जो भी कुछ नोटिफिकेशन में बताया गया है सारी चीज़ें आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आए इसलिए आपको वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना है। अगर आप लास्ट तक वीडियो नहीं देखोगे तो आपको आधी चीज़ें समझ में आती है, आधी चीज़ें आपके ऊपर से जाती हैं, फिर आप बाद में कमेंट करते हो। आप चाहे भारत के किसी भी राज्य से हैं, चाहे मेल या फीमेल, आप सभी अगर इसके लिए मतलब जो इसमें योग्यता दी हुई है वो अगर आप पूरी करते हो तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसके फॉर्म डेट के शुरुआत की बात करें तो भाई इसके जो फॉर्म शुरू हो जाएंगे आपके 24 नवंबर 2023 से इसके फॉर्म भरने शुरू हो जाएंगे और ये फॉर्म जो है 28 दिसंबर 2023 तक जो है इसके फॉर्म भरे जाएंगे। इसकी अगर एग्जाम डेट की बात करें तो भाई इसके जो एग्जाम है फरवरी मार्च में करवाए जाएंगे, मतलब फरवरी से शुरू हो जाएंगे और मार्च तक जो है इसके एग्जाम चलने वाले हैं। इसमें फॉर्म फीस की बात करें तो फॉर्म फीस आपकी ओबीसी, जनरल और ईडब्ल्यूएस इसमें लगने वाली है सौ रुपये। और आप अगर एससी एसटी से हैं तो आपकी कोई फॉर्म फीस इसमें नहीं लगेगी। और अगर आप एक फीमेल हैं, चाहे किसी भी कैटेगरी से हैं, तब भी आपकी इसमें कोई फॉर्म फीस लगने वाली नहीं है। मतलब सभी फीमेल के लिए इसमें जो है फॉर्म फीस बिल्कुल ज़ीरो है। एज लिमिट की अगर बात करें तो एज लिमिट आपकी 18 से 23 साल तक इसमें रहेगी। लेकिन मतलब कैटेगरी वाइज जो आपको एज रिलैक्सेशन दिया जाता है वो एज रिलैक्सेशन भी इसमें आपको दिया जाएगा। और आपकी हाइट की बात करें तो हाइट आपकी कम से कम 170 सेंटीमीटर होनी ज़रूरी है। इसमें आपको किस कैटेगरी में कितना एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा उस सब चीज़ के बारे में आपको वीडियो के लास्ट में बताने वाला हूँ। और आपको जो है इसमें हाइट में भी छूट मिलेगी। आप जैसे मान लो किसी ऐसे एरिया से हैं, मतलब जहाँ पर ऑफिशियली हाइट कम रहती है, जैसे पहाड़ी एरिया है, तो आपको हाइट में भी इसमें छूट दी जाएगी। इसमें अगर कुल पोस्ट की बात करें तो इसमें चौरासी हज़ार आठ सौ छियासठ कुल पोस्ट हैं। और इसमें अप्लाई करने के लिए आप मात्र मतलब 10वीं पास हैं, किसी भी बोर्ड से हैं, चाहे आप भारत के, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। और चेस्ट जो है मतलब सिर्फ लड़कों के लिए है, ठीक है, जो 80 से 85 सेंटीमीटर इसमें चेस्ट आपका होने वाला है। दौड़ की अगर इसमें बात करें तो भाई लड़कों के लिए 5 किलोमीटर जो है इसमें रनिंग होने वाली है, उसमें आपको 24 मिनट का टाइम दिया जाएगा। और लड़कियों के लिए 1600 मीटर की रनिंग होगी जिसमें आपको 6.5 मिनट का टाइम दिया जाएगा। रनिंग आप जो है नॉर्मली आराम से क्लियर कर जाओगे।
और इसमें अगर सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो सबसे पहले आपका इसमें रिटन टेस्ट होगा, मतलब रिटन एग्जाम होगा। उसके बाद आपका फिजिकल टेस्ट होगा, फिजिकल टेस्ट के बाद मेडिकल, मेडिकल में पास होने के बाद आपको जो है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन जैसे ही आपका क्लियर होगा उसके बाद आपकी जो है फाइनल मेरिट लिस्ट इसकी निकाली जाएगी, उसमें जिनका रोल नंबर आएगा जो इसके लिए सेलेक्टेड होंगे। ठीक,
ये देख लो भाई, आप यहाँ पर देख सकते हो SSC GD age limit 2024, ठीक है। उसके बाद कैटेगरी है, यहाँ पर एज रिलैक्सेशन है और एज लिमिट है। अगर देखो एस सी एस टी है तो उसमें आपको पाँच साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा और एज लिमिट आपकी हो जाएगी अट्ठाईस साल, मतलब तेईस प्लस पाँच बराबर अट्ठाईस हो जाएगा। उसके बाद अगर आपकी ओबीसी कैटेगरी है तो आपको तीन साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा और एज लिमिट हो जाएगी छब्बीस साल। और अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तब भी आपको तीन साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। और ये जो एक्स सर्विसमैन वाला एज रिलैक्सेशन है, ये जो अग्निवीर हैं चार साल बाद रिटायरमेंट होंगे उनके लिए भी अप्लाई होगा, ठीक है।
इसके एग्जाम से संबंधित जो जानकारी है, मतलब कितने नंबर का इसका एग्जाम होगा और कौन-कौन से सब्जेक्ट पूछे जाएंगे, वो सारी जानकारी आपको आने वाली वीडियो में बता दूंगा। और जो भी कुछ था सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी। एग्ज़ाम के बारे में जो है आने वाली एक वीडियो में आपको बता दूंगा। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारतीय सेना।